राजस्थान में विदान सभा चुनाओं का परचार थोड़े घंटों बाद थम जाएगा और उससे पहले आप देखिए कि तमाम नेता अपने अपने पूरे प्रयास कर रहे हैं और अभी हम बार्ड मेर विदान सभा के कॉंग्रेस परत्यासी मेवाराम जैन के साथ है और आप देख रहे हैं लोग चारों तरफ आ रहे हैं और जिस तरह से लोगों में उच्चा है बीड़े बार मेर में इत्यासी रोड फोगा और मा जब्हार हं औ iki लगाए गधесो Trilak कि कि समय वो सब लोग याद कर रहें जो वो कॉर ना काल था एसे भेनक तरास्थी जतने भी अभी यह उस्पीतर स्पाइपर intensive सी साल के लोग भी बठे हैं किसी को याद नहीं कि ऐसी तरहती कभी आई थी ऐसे भह हैंकर टाइम में और पूरे भारत में और राजिस्तन और बाड में की जो इस्तिय थी भाई बाई के हाथ नहीं लगा रहा था बेटा बाप के पास नहीं जा रहा था कोई पास में हाथ मिलाने को त्यार नहीं था होस्पिटल में कोई मरीज के नजदीक नहीं जा रहा था और उस समय में हमने डाक्टरों को विश्वास में लिया परसासन को विश्वास में लिया बोमास जाएंगे या नहीं जाएंगे हमारा क्या होगा तो यह आदा भीम हमने वो निकला ऑक्सिजिन की कमी रहने नहीं दी इंजेक्शन की कमी रहने दी बैड पहुंद तीन सु की जगह हमने आठ सो बैड की व्योस्ता कर ली चाड़ो रो जैसल मेरो गुजरास से भी पेसेंट बढ़ी में जो कौ्म आता हूँ भी तो जंता के साथ लगावा है उनका और मेरा फरस्ता सब्सक्शं में ईनकर सुक्रों दूख में तो законч कावम जिसके भी कावम हुआ कौन सा छेत्र कोई बाकी छोड़ा है हम सब ने सिक्षा में चिक्रिषा में पौणी में बिजली में एस्पिताल में योजनों में बाड़मेर में जितना कावम हुआ इतियासी कावमवार महाने मुख्यमंतरी जी ने दिल खोल के दिया अगर ही नहीं किया और मैं बाड़मेर की जनता को धन्यवाद देना चाहूंगा कि जिसे उच्छा और जो उसके साथ आ रहे हैं इनके साथ जो उच्छा है और जो जिस तरह से सारे लगे हुए हैं कायर करता तो यह 25 तरी को सांधार बूटिंग होगी और कॉंग्रेस जीते की बि मेवाराम जैन को लेकर अगर कहा जाएं तो लोग यह कह रहे हैं कि कोरोना में जिस तरीके से मेवाराम जैन ने काम किया था इसके बाद विकास के काम करवाए कहीं ने कहीं मेवाराम के लिए वो काम अब संजीवनी बूटी बन रहे हैं अब देखने वाली बात होगी कि ती इन तारी को पर नाम क्या हैंगे घंदे बाद